So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NHPC लिमिटेड के बारे में। सो गाइस, NHPC लिमिटेड की अगर बात की जाए तो स्टॉक में आप देख सकते हो हल्की सी बढ़त हमें देखने को मिल रही है। बट गाइस यहाँ पर यही हल्की सी बढ़त धीरे धीरे अगर देखें 12 साल का इंतजार खत्म करने वाली है, क्योंकि स्टॉक में 12 साल से एक पर्टिकुलर लेवल से इसमें एक बड़ी गिरावट आई थी, उस लेवल के करीब ये पहुंच चुका है और उस लेवल को अगर ये ब्रेक कर देता है तो यहाँ से जो मोमेंटम आने वाले हैं गाइस बिल्कुल यहाँ पर धमाकेदार रिटर्न्स आपको देंगे। तो हो सकता है कल के दिन ये बड़ी तेजी हमें देखने को मिले। तो गाइस बिल्कुल आज इस वीडियो में उसी को हम चेक करेंगे और साथ ही यहाँ पर डिविडेंड भी आपको मिलने वाला है और साथ ही हम बात करेंगे एक ऐसे शेयर की जो आपको पाँच रुपये तक का डिविडेंड भी देगा। तो वीडियो को एंड तक देखना और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो गाइस वीडियो की शुरुआत यहाँ पर हम करेंगे NHPC लिमिटेड के साथ। यहाँ पर अगर देखें आज शेयर कहाँ पे क्लोजिंग देता हुआ नजर आया गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो forty three point thirty rupees के अराउंड शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ यहाँ पर नजर आया है। वही अगर देखें यहाँ पर 50 पैसे तक की शेयर में आपको बढ़त भी देखने को मिलेगी। 1.17% के बेसिस पे यहाँ पर शेयर में बढ़त है। वही अगर आप देखते हो तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर शेयर में आपको क्या देखने को मिलेगा, तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर आप देखोगे तो यहाँ पर दो रुपये पैंतालीस पैसे तक की एक अच्छी बढ़त आपको देखने को मिलने वाली है। सिक्स परसेंट के बेसिस पे शेयर में एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है। यहाँ से उस स्टॉक ऊपर गया, फिर नीचे आप, फिर यहाँ पर थोड़ा ये साइडवेज रहा है, बट यही से स्टॉक में एक बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। और गाइस वही अगर देखिए वन मंथ के टाइम फ्रेम पर क्या हमें देखने को मिलता है, तो वन मंथ के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो फोर पॉइंट फिफ्टीन रुपीज़ के बेसिस पे ये शेयर यहाँ पर बढ़ सकता है टेन पॉइंट सिक्सटी परसेंट के हिसाब से। तो बिल्कुल एक अच्छी तेज़ी यहाँ पर हमें देखने को मिल सकती है। और वही अगर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो लास्ट सिक्स मंथ में शेयर में क्या देखने को मिल रहा है गाइस। लास्ट सिक्स मंथ में अगर आप देखते हो तो स्टॉक धीरे धीरे यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम करके ऊपर की ओर चले गया। और वही अगर आप देखोगे तो फोर्टी फाइव रुपीज़ के अराउंड के लेवल से यहाँ पर शेयर में गिरावट आई। फिर उसके बाद ही अगर आप देखोगे तो एक falling wedge type pattern create हुआ, स्टॉक में हमें एक ब्रेकआउट मिला हल्का सा और उसके बाद शेयर ऊपर की ओर जा रहा है। 45 का लेवल ब्रेक होता है तो और भी बड़े मोमेंटम अचीव हो गया। हालांकि स्टॉक 46 रुपीज़ तक के हाई लगा चुका था लास्ट ट्रेडिंग सीजन। और गाइज वही अगर देखें तो सिक्स मंथ में दस रुपये तीस पैसे तक की बढ़त है thirty one point twenty one percent के बेसिस पे। वॉल्यूम की बात करें गाइस तो कल भी वॉल्यूम तगड़ा था, लगभग एक करोड़ से भी ज़्यादा की डिलीवरी इस शेयर में उठाई गई थी। और जो यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी हमें देखने को मिलता है थर्टी नाइन लाख के अराउंड का था। बट वही आज की अगर बात करें कल के मुकाबले आज जो इसमें वॉल्यूम रहा है वो तगड़ा रहा है, दो करोड़ से भी ज़्यादा की डिलीवरीज इस शेयर में उठाई गई है। और यहाँ पर अगर देखें इसका जो कॉम्बिनेंट डिलीवरी है वो भी यहाँ पर तगड़ा बढ़ सकता है, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना होगा। तो जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं तो वो भी यहाँ पर आप देख सकते हो। जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े आपको क्या नज़र आते हैं, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में अगर आप देखोगे तो 83% लोग हैं जो स्टॉक में बाय करने के लिए कह रहे हैं और साथ ही 17% लोग हैं जो स्टॉक में होल्ड करने के लिए कह रहे हैं।
और वही अगर आप देखते हो तो बिल्कुल आप यहाँ पर देख सकते हो गैस, स्टॉक में हंड्रेड परसेंट लोग यहाँ पर पॉजिटिव है, हंड्रेड परसेंट लोग यहाँ पर पॉजिटिव है बिल्कुल शेयर में, और बिल्कुल आप भी पॉजिटिव रह सकते हो। और गाइस वही आप देखोगे तो जो बोर्ड मीटिंग है इसकी सात फरवरी को होने वाली है, सात फरवरी दो हज़ार तेईस। जैसे मैंने बताया कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट है ये, और सात फरवरी दो हज़ार तेईस के दिन यहाँ पर मीटिंग होने वाली है। यहाँ पर अगर देखिए क्वार्टरली रिजल्ट्स यहाँ पर अनाउंस हो गए और साथ ही क्वार्टरली रिजल्ट्स के साथ साथ डिविडेंड भी अनाउंस हो गए। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर इंटरिम डिविडेंड और क्वार्टरली रिजल्ट्स दोनों ही अनाउंस होने वाले हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर मैंने पहले भी बताया था कि यहाँ पर जो फैब का मंथ है इंपॉर्टेंट मंथ है, और साथ ही जो मार्च का महीना है तो मार्च या फरवरी में आपको डिविडेंड यहाँ पर मिल जाएगा। इसकी एक्स रिकॉर्ड डेट भी यहाँ पर अनाउंस होगी। सो गाइस यहाँ पर लेवल्स इंपॉर्टेंट है। लेवल्स की मैं बात करूँ तो मैंने पहले भी डिस्कस किया हुआ है कि यहाँ पर अगर देखें एनएचपीसी में एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है, अच्छे ब्रेकआउट के साथ स्टॉक ऊपर की ओर बढ़ सकता है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ऊपर से कई बार रिजेक्शंस हमें मिले हैं, यहाँ से रिजेक्शन हमें मिला, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से कई बार रिजेक्शन हमने फेस किए हैं। और गाइस बिल्कुल यहाँ पर आप देखोगे तो एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न भी हम इसे कंसीडर करेंगे। उसमें हमें मिला था शानदार ब्रेकआउट मिला था, ब्रेकआउट के बाद थोड़ा इसने कंसोलिडेट किया, कंसोलिडेशन के बाद स्टॉक में एक मोमेंटम आया, फिर थोड़ा नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है। बट वही आपको एक पॉजिटिव चीज़ भी नज़र आएगी। यहाँ पर मिला है एक ब्रेकआउट, ब्रेकआउट के बाद शेयर ऊपर गया और यही से सस्टेन करके शेयर में एक हाई राइज लग सकते हैं, एक बड़े मोमेंटम अचीव हो सकते हैं। और बिल्कुल इसी चीज़ का आपको ध्यान रखना है क्योंकि एक हल्का सा पुल बैक तो ये लेता ही है। जैसे यहाँ पर लिया, फिर ये ऊपर की ओर गया, फिर यहाँ पर ऊपर की ओर गया, फिर यहाँ पर, तो ये बिल्कुल पुल बैक्स यहाँ पर चल रहे हैं और आगे भी ऐसे ही चलेंगे। और ख़ास बात यह है कि बड़े टाइम फ्रेम पर बड़ा ब्रेकआउट है, सस्टेन कर चुका है। तो कल यहाँ पर एक हाई चांसेस है कि एक बड़ा मोमेंटम आए, यहाँ पर एक से दो रुपये या फिर दो रुपये से तीन रुपये तक भी ये शेयर बढ़ सकता है गाइस। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे तो दो बार रिजेक्शन सेफ खा चुका था और उसके बाद ब्रेकआउट मिला, सस्टेन करके शेयर ऊपर गया। और ऊपर से भी अगर आप देखते हो तो स्टॉक में रिजेक्शन हमें मिले हैं, यहाँ से रिजेक्शन मिला, यहाँ से रिजेक्शन मिला, यहाँ से रिजेक्शन मिला। स्टॉक में यहाँ पर सपोर्ट भी है, सपोर्ट के बाद शेयर ऊपर की ओर गया। और यहाँ पर अगर देखें तो इस पर्टिकुलर लेवल को अगर ब्रेक करता है, इस लेवल को अगर ब्रेक करता है तो यहाँ से मोमेंटम बढ़ा सकता है। फोर्टी फाइव रुपीज़ से लेके फोर्टी सिक्स रुपीज़ के अराउंड के लेवल यहाँ पर अचीव हो सकते हैं। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, बड़े मोमेंटम्स यहाँ पर आने वाले हैं। और गाइस वही आप देखोगे तो बड़े टाइम फ्रेम पर देखा जाए तो स्टॉक में यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है, ऊपर से रिजेक्शंस है, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। तो यहाँ पर अगर देखें इसे हम डबल बॉटम भी कह सकते हैं। यहाँ पर हमें एक बड़ा ब्रेकआउट भी शेयर में मिल सकता है। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक जो है यहाँ पर तगड़े हाई राइज लगाने वाला है, क्योंकि इस पर्टिकुलर लेवल से रिजेक्शन आया था पहले, अगर देखें 10 साल पहले यहाँ पर से रिजेक्शन आया था और यहाँ पर बिल्कुल एक ब्रेकआउट मिलने वाला है। सो गाइस अब बात करते हैं हम एक डिविडेंड शेयर की जिसका नाम है D C M Shriram limited. Eight hundred and eighty seven point ten rupees के अराउंड का ये शेयर क्लोजिंग देता हूँ नजर आया। सोलह रुपये साठ पैसे तक की गिरावट है इस स्टॉक में। एक फरवरी 2023 इसकी एक्स डिविडेंड डेट है। इंटरिम डिविडेंड दिया जा रहा है कंपनी की ओर से पाँच रुपये अस्सी पैसे पर इक्विटी शेयर आपको मिल जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो गाइस अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ गाइस वीडियो को यहाँ पर लाइक कर देना और यहाँ पर चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। और एक बात ध्यान रखना है कि कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना है। Thank you.